दोस्तों, मैंने एक वीडियो बनाया था कि ESP का primary and secondary voltage and current का रीडिंग को देख के आप कैसे पता लगाएंगे कि क्या प्रॉब्लम हुआ है, ESP में कहाँ प्रॉब्लम हुआ है। आप उस चार मीटर को देखेंगे तो पता लगा सकते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारा लोगों ने मुझे मैसेज किया और मुझे कमेंट किया कि अगर primary current and secondary current दोनों जीरो दिखा रहा है या जीरो के आसपास दिखा रहा है तो क्या हुआ होगा, उसके बारे में भी एक वीडियो बनाइए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो में मैं आपको अगर ESP primary current and secondary milli ampere दोनों जीरो दिखा रहा है या बहुत ही कम दिखा रहा है तो उसका क्या रीजन हो सकता है, आप उसे कैसे troubleshooting करेंगे, मैं एक प्रैक्टिकल वीडियो के माध्यम से आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेगा दोस्तों। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं दोस्तों, primary current, primary voltage, secondary current and secondary voltage. तो ये सिचुएशन है दोस्तों, यानी प्राइमरी करंट बहुत ही कम दिखा रहा है और सेकेंडरी मिली एम्पियर करंट वो भी बहुत ही कम दिखा रहा है, लगभग जीरो के आसपास दिखा रहा है। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्राइमरी वोल्टेज 200 वोल्ट है एंड सेकेंडरी के भी लगभग 55 केवी के आसपास है। अगर आपका ESP में यही प्रॉब्लम आ रहा है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों। अगर आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाऊं सारे वीडियो आप तक डायरेक्ट पहुंच जाए दोस्तों नोटिफिकेशन के जरिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, इसी टाइप का प्रॉब्लम आ जाए तो सबसे पहले आप लोग कंप्यूटर के स्क्रीन के ऊपर आपको ऐसा दिखाई देता है, यानी कंट्रोल रूम में जो स्क्रीन रहता है वहां पे मिली एम्पियर एंड के भी दोनों शो करता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन ESP फील्ड है, first, second and third field. और वहां पे देखिए दोस्तों, फर्स्ट फील्ड का milli ampere 17 milli ampere show कर रहा है, बहुत ही कम शो कर रहा है। और फिर ऑपरेशन वाले कंप्लेन देते हैं कि ESP काम नहीं कर रहा है, ESP का एक फील्ड काम नहीं कर रहा है। तो ये टाइप का कंप्लेन आ जाए तो आप लोग घबरा जाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोग ESP कंट्रोलर के पास आइए, वहां पे देखिए मिली एम्पियर कितना शो कर रहा है। हो सकता है उनका जो कंट्रोल रूम में जो मिली एम्पियर शो कर रहा होगा और आपका कंट्रोलर में जो मिली एम्पियर शो कर रहा होगा वो दोनों मैच कर रहा है कि नहीं, ये आपको देखना है। तो यहाँ पे क्या शो कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे दोनों जगह पे सेम मिली एम्पियर शो कर रहा है, यानी कंट्रोल रूम में जितना मिली एम्पियर शो कर रहा था कंट्रोलर में भी सेम उतना मिली एम्पियर शो कर रहा है। तो यहाँ पे पता चल गया कि कंट्रोलर जो दिखा रहा है कंट्रोल रूम में वही दिखा रहा है, यानी फीडबैक का इशू नहीं है। कंट्रोलर से जो फीडबैक जा रहा है दोस्तों कंट्रोल रूम में, वो फीडबैक का कुछ भी इशू नहीं है। तो प्रॉब्लम कहाँ हुआ है दोस्तों, प्रॉब्लम हो सकता है कंट्रोलर को जो फीडबैक आ रहा है वो फीडबैक कहाँ से आ रहा है? वो फीडबैक ट्रांसफार्मर से आ रहा है। तो ट्रांसफार्मर का एक बार फीडबैक को चेक कर लेना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो ट्रांसड्यूसर है मिली एम्पियर का एक ट्रांसड्यूसर रहता है और केबी का भी एक ट्रांसड्यूसर रहता है। ये दोनों ट्रांसड्यूसर का इनपुट को एक बार चेक कर ले। हो सकता है इनपुट में कोई भी सिग्नल नहीं आ रहा होगा या ट्रांसड्यूसर खराब होगा, ये आपको एक बार चेक कर लेना है। तो यहाँ पे सेकेंडरी करंट शो नहीं कर रहा है, यानी मिली एम्पियर 18 मिली एम्पियर शो कर रहा है। तो आपको चेकिंग करना है मिली एम्पियर का इनपुट सिग्नल जो ट्रांसफार्मर से आ रहा है, ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर सेट से जो इनपुट सिग्नल आ रहा है उसी सिग्नल को आपको मेजर करना है, कितना मिली एम्पियर उधर से आ रहा है। तो जनरली क्या होता है दोस्तों, ट्रांसफार्मर से जो आउटपुट आता है वो जनरली 0 टू 10 वोल्ट में आता है, नहीं तो 4 टू 20 मिली एम्पियर में सिग्नल आता है। तो आप ड्राइंग को देखिए, ड्राइंग के हिसाब से आप लोग इनपुट को मेजर कीजिए, नहीं तो ट्रांसड्यूसर को देखिए, ट्रांसड्यूसर का इनपुट क्या ले रहा है उसके हिसाब से आपको मेजर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये 4 टू 20 मिली एम्पियर में सिग्नल आ रहा था, तो इसलिए हमने 4 टू 20 मिली एम्पियर मेजर किया दोस्तों। तो मेजर करने के बाद हमको पता चला कि बहुत ही कम मिली एम्पियर सिग्नल आ रहा है, यानी मिली एम्पियर का जो सिग्नल उधर से आ रहा है वो बहुत ही कम आ रहा है, लगभग 4 के आसपास आ रहा है। तो हमारे मन में डाउट हुआ कि हो सकता है ट्रा-, ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर सेट से मिली एम्पियर सिग्नल नहीं आ रहा होगा। तो इसके लिए दोस्तों ट्रांसफार्मर से वो ट्रांसफार्मर का मिली एम्पियर सिग्नल सर्किट को चेक करना पड़ेगा। यानी वहां पे एक कार्ड रहता है दोस्तों, जहां पे एक डायोड रहता है, कैपेसिटर रहता है, हो सकता है वो कार्ड खराब हो गया होगा, ये हमारा मन में डाउट आया। तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा, अभी हम सोचे कि ट्रांसफार्मर को एक बार शटडाउन करके देखेंगे। तो ESP ट्रांसफार्मर को देखने के लिए आपको ESP फील्ड को बंद करना पड़ेगा, जो कि प्रोडक्शन टाइम में आप लोग नहीं कर सकते। यानी प्लांट अगर फुल प्रोडक्शन में चल रहा होगा तो आप लोग अगर ESP को बंद करने के लिए बोलेंगे तो आपको सही रीजन का पता होना चाहिए कि सारे इक्विपमेंट सही है, इसलिए हम लोग ट्रांसफार्मर को देखने जा रहे हैं। तो से, तो सारे इक्विपमेंट यानी आपका जो अर्थ स्विच वो सही पोजीशन में है कि नहीं वो आप एक बार चेक कर लें। हो सकता है अर्थ स्विच अगर ओपन रहेगा या डस्ट की वजह से वहां पे थोड़ा ओपन हो गया तो उसकी वजह से भी मिली एम्पियर शो नहीं करेगा, फीडबैक उधर से नहीं आएगा। ये एक नंबर पॉइंट है दोस्तों। तो इसीलिए आपका जो अर्थ स्विच है उसका पोजीशन को एक बार चेक कर लीजिए, वो सही पोजीशन पे है कि नहीं। उसके बाद आप लोग जो दो रैपर रहता है दोस्तों, एक collecting wrapper and and second वाला डिस्चार्ज रैपर, ये दोनों रैपर का फंक्शन को एक बार देख लीजिए।
वो दोनों रैपर सही काम कर रहा है कि नहीं और हैमरिंग हो रहा है कि नहीं, ये आपको फिजिकली ऑब्जर्वेशन करने से पता चलेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी ये वाला है डिस्चार्ज रैपर जो कि ESP टॉप में रहता है, उसको एक बार देख लें। हो सकता है कभी-कभी क्या होता है डिस्चार्ज रैपर टूट जाता है, उसकी वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। क्योंकि आप लोग ट्रांसफार्मर का शटडाउन करने वाले हैं तो ट्रांसफार्मर शटडाउन करने से पहले ये एक बार आपको फिजिकली चेक कर लेना चाहिए कि आपका जो दोनों wrapper collecting and discharge wrapper वो सही है और आपका जो ESP इंसुलेटर हीटर वो भी सही काम कर रहा है। ये सारे फीडबैक आपको देना पड़ेगा कि सारे इक्विपमेंट सही है लेकिन हमारा मिली एम्पियर शो नहीं कर रहा है। उसके बाद ही आप लोग ट्रांसफार्मर का शटडाउन करने के लिए सोचें। दोस्तों, मैंने ESP के ऊपर बहुत सारा troubleshooting वीडियो बनाया हूँ, पूरा प्रैक्टिकल वीडियो बनाया हूँ। ESP को कैसे टेस्टिंग किया जाता है, कंट्रोलर का कैसे टेस्टिंग करते हैं, उसके बारे में अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप मेरा प्लेलिस्ट चेक करें, नहीं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सारे वीडियो आपको मिल जाएगा ESP रिलेटेड। उस वीडियो को देखेंगे तो आपको काफी कुछ नॉलेज मिलेगा दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों आप इंश्योर हो गए कि सारे इक्विपमेंट सही है, सही काम कर रहा है, तो उसके बाद आप लोग कंट्रोलर को ऑफ करें। ESP कंट्रोलर का आइसोलेटर को ऑफ कर दे और साथ ही साथ उसका इनकमिंग सोर्स को भी ऑफ कर दे, वहां पे डेंजर टैग लगा दे दोस्तों। दोस्तों ESP शटडाउन का एक प्रोसीजर रहता है, तो उसी प्रोसीजर को फॉलो करें दोस्तों। जब भी आप शटडाउन करें उसी प्रोसीजर को फॉलो करें। अभी ESP एक नंबर फील्ड कंप्लीटली आइसोलेट हो गया है, प्रॉपर शटडाउन हो गया है। अभी हम ट्रांसफार्मर को खोलने वाले हैं दोस्तों। ट्रांसफार्मर का आप क्या खोलेंगे, ट्रांसफार्मर का टर्मिनल कवर को आप खोलेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ट्रांसफार्मर में हमने एक डिस्चार्ज रॉड लगा दिया है, यानी अर्थिंग रॉड लगा दिया है। प्रॉपर सेफ्टी के साथ आप लोग काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक कार्ड दिखाई दे रहा है। तो ये कार्ड में क्या है दोस्तों, ये कार्ड में कुछ रेजिस्टर और कैपेसिटर हो सकता है। तो ये सारे को आपको चेकिंग करना है। कैसे चेक करेंगे, Multimeter लीजिए, Multimeter से रेजिस्टर का रेजिस्टेंस को मेजर कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि रेजिस्टेंस सही है या रेजिस्टेंस खराब हो गया है। अगर वहां पे आपको कुछ जला हुआ कंपोनेंट मिले कि समझ लीजिए कि कार्ड खराब हो गया है, या उसका जो टर्मिनल है दोस्तों, टर्मिनल को आप लोग थोड़ा टाइट कर लें, हो सकता है वहां से भी लूज हो गया होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जब हम मेजर किए तो यहाँ पे रेजिस्टेंस का वैल्यू सही दिखा रहा था, दोनों रजिस्टर का वैल्यू सही दिखा रहा था। तो हमको पता चला कि ये कार्ड सही है, कार्ड सही है, यानी यहाँ से जो फीडबैक जा रहा है वो फीडबैक सही जा रहा है। तो फिर प्रॉब्लम क्या हो सकता है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा मन में जितना सारा डाउट था, सारे डाउट को हमने चेक कर लिया। यानी मीटर का फॉल्ट हो सकता था, लेकिन यहाँ पे मीटर का फॉल्ट नहीं है। यहाँ पे फीडबैक का भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है और रैपिंग मैकेनिज्म सही काम कर रहा था, कहीं पे कुछ भी ओपन सर्किट नहीं हुआ है। तो अगला रीजन हो सकता है दोस्तों प्रोडक्शन रिलेटेड, यानी ESP में जो लोड आ रहा है, जितना सारा गैस आ रहा है, मटेरियल आ रहा है, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोड आ रहा है। जितना मटेरियल अंदर आना चाहिए या जितना आस आना चाहिए, ज़्यादा आस आ रहा है, या हो सकता है गैस ज़्यादा आ रहा होगा, एच टू ओ ज़्यादा होगा, वाटर कंटेंट वहाँ पे ज़्यादा होगा और टेम्परेचर सही मेंटेन नहीं हो रहा होगा, उसकी वजह से भी ESP फील्ड अफेक्ट आता है। तो जब भी इसी टाइप का प्रॉब्लम आ जाए तो आप समझ लीजिए, सबसे पहले पूछिए कि कितना लोड पे ESP चल रहा है, यानी प्लांट कितना लोड पे चल रहा है। ज़्यादा लोड में प्लांट चल रहा होगा तो ज़्यादा मटेरियल ESP में आएगा, ज़्यादा मटेरियल ESP आने से ज़्यादातर ये जो प्रॉब्लम रहता है दोस्तों, फर्स्ट एंड सेकंड फील्ड में ये प्रॉब्लम आता है। यानी अगर आपका दो से ज़्यादा फील्ड है तो एक नंबर या दो नंबर फील्ड में इस टाइप का प्रॉब्लम ज़्यादा आता है, क्योंकि एक नंबर एंड दो नंबर फील्ड में ज़्यादा मटेरियल एंटर होता है, तो उसकी वजह से ये इसी टाइप का प्रॉब्लम अराइज होता है दोस्तों। तो आज का वीडियो देखने के बाद आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। इस टाइप का प्रॉब्लम आ जाए तो सबसे पहले आप पूछ लीजिए कि कितना लोड पे प्लांट चल रहा है, ESP के अंदर कितना मटेरियल जा रहा है, ESP का टेम्परेचर कितना है, ये सारे रीजन की वजह से ये इशू आता है दोस्तों। तो, तो ये इशू को आप दो तरीके से ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको प्रोसेस रिलेटेड इशू को सॉल्व करना पड़ेगा, यानी आप उसका टेम्परेचर को देखना पड़ेगा, मटेरियल क्या आ रहा है, कितना क्वांटिटी का आ रहा है, उसको आप अगर मेंटेन कर सकते हैं, यानी इलेक्ट्रिकल आदमी तो मेंटेन नहीं कर सकता, ऑपरेशन वाले अगर ये सॉल्व कर सकते हैं तो ये फील्ड का मिली एम्पियर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नहीं तो अगर आप केबी सेटिंग को थोड़ा बढ़ा देंगे, जैसे मिली एम्पियर का सेटिंग को आप बढ़ा सकते हैं, केबी का सेटिंग को भी आप बढ़ा सकते हैं, उसको बढ़ा देंगे तो ये प्रॉब्लम थोड़ा सॉल्व हो जाएगा, यानी थोड़ा मिली एम्पियर शो करेगा। तो दोस्तों आज का वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल चैनल बोल बुलबुल। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।